Hello friends, welcome back to exam Mohalla. आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम यूपी पुलिस से के प्रीवियस ईयर के प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हमने यूपीएसआई और यूपी पुलिस कांस्टेबल दोनों के प्रीवियस ईयर के सेलेक्टेड प्रश्न लिए हुए हैं। टोटल 38 क्वेश्चन हमने लिए हुए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप कमेंट करके हमें बताइएगा कि 38 में से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। वीडियो में अब लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि वीडियो में हमने सारे प्रश्नों को एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ डिस्कस किया हुआ है, तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, तुलसीदास के गुरु कौन थे? ठीक है, साहित्य का प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। तुलसीदास के गुरु कौन थे? ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, नरहरिदास। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, नरहरिदास जी, जी जो थे तुलसीदास के गुरु थे। अगला प्रश्न है, बुंदेली का क्षेत्र है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। बुंदेली का क्षेत्र कौन सा है? तो बुंदेली जो है पश्चिमी हिंदी की बोली है, तो ये पश्चिमी हिंदी का क्षेत्र कौन सा पड़ता है? ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, झांसी, जालौन और दतिया। ठीक है, झांसी, जालौन और दतिया पड़ जाएगा। बात करें पश्चिमी हिंदी की तो वह किस अपभ्रंश से निकली हुई है? ध्यान रखिएगा, सौरसेनी अपभ्रंश से। ठीक है, इतने प्रश्न फैक्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। श्याम बाजार जा रहा है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा प्रकार है? श्याम बाजार जा रहा है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा प्रकार है? तो ध्यान रखिएगा, सकर्मक क्रिया। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, सकर्मक क्रिया का जो है प्रयोग किया गया है। बात करें सकर्मक क्रिया की तो जिस वाक्य में कर्ता द्वारा किए गए कार्य का परिणाम कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया करते हैं। ठीक है, कर्ता का कार्य किए गए कार्य का परिणाम जो है कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर, मैला आंचल किसका आंचलिक उपन्यास है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में रिपीट हुआ है, तो ध्यान रखिएगा। मैला आंचल जो है किसका आंचलिक उपन्यास है? फणीश्वरनाथ रेणु का। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। यह भी ध्यान रखिएगा कि यह उपन्यास है, विधा भी आपको ध्यान रखनी है, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, बात करें फणीश्वरनाथ रेणु की और अन्य उपन्यासों की तो ध्यान रखिएगा परती परिकथा और दीर्घ तपा, ये दो इनके फेमस उपन्यास है, मैला आंचल को भी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। यह बोली पूर्वी हिंदी वर्ग बोली नहीं है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी बोली है जो पूर्वी हिंदी वर्ग की नहीं है? तो ध्यान रखिएगा, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी ये है जो है पूर्वी हिंदी की है, लेकिन बुंदेली जो है यह पश्चिमी हिंदी की है। तो इस प्रकार ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, पश्चिमी हिंदी की बुंदेली है, बाकी सब पूर्वी हिंदी की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कंचन का पर्यायवाची है? कंचन मतलब सोना होता है, स्वर्ण, तो सोना का पर्यायवाची क्या होता है? कनक भी होता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात करें सोना के और पर्यायवाची की तो हिरण्य भी कहते हैं, स्वर्ण भी कहते हैं, इसको भी आप ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं, जिसके पास कुछ ना हो, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक शब्द बताना है। तो जिसके पास कुछ ना हो उसको क्या कहेंगे? अकिंचन। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सेलेक्टेड हैं, तो आप अच्छे से पूरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपको वीडियो बहुत हेल्पफुल होगी। बात करते हैं निरामिष की, तो निरामिष का क्या मतलब होता है? जो मांस का सेवन नहीं करता है उसे निरामिष कहते हैं, यह भी ध्यान रखिएगा। कर्जदार का मतलब क्या हुआ कि जिसने जो है कर्ज लिया हुआ है उसे कर्जदार कहते हैं। बात करें ऋण की, तो ऋण का मतलब क्या होता है? वह जिसने कर्ज चुका दिया हो। इस प्रकार चारों ऑप्शन आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस शब्द का अर्थ सूर्य, पंडित, अंधा, सूरवीर आदि होता है? ठीक है, किस शब्द का अर्थ सूर्य, पंडित, अंधा और सूरवीर आदि होता है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, सूर। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। सूर शब्द का जो होता है मतलब होता है सूर्य भी होता है, पंडित भी होता है, अंधा भी और सूरवीर भी होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मैथिली शरण गुप्त को किस कृति के लिए मंगला प्रसाद पारितोषिक प्राप्त हुआ? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। मैथिली शरण गुप्त जी को किस कृति के लिए मंगला प्रसाद पारितोषिक प्राप्त हुआ? तो ध्यान रखिएगा साकेत के लिए। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। इन्हें साकेत के लिए जो है 1932 में, यह भी ध्यान रखिएगा, 1932 में मंगला प्रसाद से पारितोषिक प्राप्त हुआ था। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं, तत्सम शब्द का मूल स्रोत कौन सी भाषा है? तत्सम जो है कहाँ से लिया गया है? तो तत्सम जो है संस्कृत से ज्यों के त्यों लिए गए हैं। ठीक है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। तत्सम शब्द का मूल स्रोत क्या है? संस्कृत। आगे बढ़ते हैं, अद्वितीय में कौन सा समास है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंफ्यूजिंग भी है, ध्यान रखिएगा। अद्वितीय में कौन सा समास है? बहुव्रीहि। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। बहुव्रीहि समास जो है अद्वितीय में है। अद्वितीय का मतलब क्या हुआ? ऐसा जिसके समान दूसरा न हो। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, आपके घर में इतने मेहमान आए हैं, कुछ मेहमान हमारे यहाँ भी भेज दीजिए। इस वाक्य में अधोरेखित शब्दों का सर्वनाम किस प्रकार है? अधोरेखित इतने के नीचे किया हुआ अंडरलाइन और कुछ के नीचे, तो यह किस प्रकार के सर्वनाम है? ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अनिश्चयवाची। ठीक है, निश्चितता का बोध इसमें नहीं है कि कितने आ रहे हैं। ठीक है, कुछ आ रहे हैं, इतने आ रहे हैं। ठीक, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, यह किसकी प्रसिद्ध उक्ति है? ठीक है, किसकी प्रसिद्ध उक्ति है? तो ध्यान रखिएगा भारतेंदु जी की फेमस उक्ति है यह, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, वीर रस से युक्त काव्य में किस गुण की प्रधानता रहती है? वीर रस से युक्त काव्य में किस गुण की प्रधानता रहती है? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ओज गुण की। ठीक है, ओज गुण की प्रधानता जो रहती है वो वीर रस में पाई जाती है।
अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? तो ध्यान रखिएगा एकादश, ठीक है, एकादश देखने में लग रहा है संस्कृत का शब्द है, यानी यह तत्सम है, बाकी सारे तद्भव हैं। गेद जो है किसका तद्भव होता है? कंदुक का, ठीक है, गेद माफ कीजिएगा, गेद जो है किसका, गेद का तत्सम क्या होता है? कंदुक। गेहूं का तत्सम क्या होता है? गोधूम, ठीक है। गोरा का तत्सम क्या होता है? गौर, ठीक। एकादश का तद्भव की बात करें तो क्या होता है? एकादश का ग्यारह, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, आजकल भाषा भारत की जनता भी अधि अधिकाधिक शिक्षित हो गई है, इस वाक्य में जनता शब्द का वचन है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, स्टार मार्क कर लीजिएगा, यह कई बार पूछा जाता है, डायरेक्ट ये सेंटेंस ना देख के डायरेक्ट दे देता है कि जनता में कौन सा वचन है, तो यह भी पूछ सकता है, तो ध्यान रखिएगा जनता में कौन सा वचन है? एक वचन, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, बना लो जहां ही वहीं स्वर्ग होगा, स्वयंभू थोड़ा कहीं स्वर्ग होगा, खालों को कहीं भी नहीं स्वर्ग होगा, भालों के लिए तो यही स्वर्ग होगा में कौन सा छंद है? ठीक है, तो छंद भी आपको पढ़ना है, यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा इसमें कौन सा छंद है? भुजंग प्रयात, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। भुजंग प्रयात एक वर्णिक छंद है, इसके प्रत्येक चरण में टोटल कितने वर्ड होते हैं? बारह वर्ड होते हैं, ठीक है, बारह वर्ड होते हैं। मात्रिक, सममात्रिक और वर्णिक तीनों छंद आपको पढ़ने हैं, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? आय, व्यय, लहर और नहर। तो ध्यान रखिएगा व्यय जो है यह शब्द पुल्लिंग है, ठीक है, व्यय जो है शब्द जो है पुल्लिंग है, बाकी सब जो है स्त्री है। लहर, नहर और आय यह सब स्त्रीलिंग है, यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लोभ यह संज्ञा का कौन सा प्रकार है? लोभ कौन सा प्रकार है? तो ध्यान रखिएगा लोभ में भाव भाव दिख रहा है, ठीक है, तो यह भाववाचक संज्ञा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक। भाववाचक संज्ञा की बात करें तो भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं? वे शब्द जिनसे किसी व्यक्ति की वस्तु के गुणधर्म, किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के गुणधर्म, दशा अथवा व्यापार का बोध हो, ठीक है, उसे भाववाचक कहते हैं। अगला प्रश्न है तेईसवां, उसने कहा था किसकी प्रसिद्ध कहानी है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। उसने कहा था किसकी प्रसिद्ध कहानी है? Chandradhar Sharma Guleri, option A right answer हो जाएगा। बात करते हैं इनकी अन्य प्रमुख रचनाओं की, तो ध्यान रखिएगा सुखमय जीवन भी इनकी एक फेमस रचना है, पुरानी हिंदी और बुद्धू का कांटा, ठीक है, यह तीनों आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, केंद्रीय हिंदी निदेशालय भारत सरकार द्वारा प्रकाशित पत्रिका कौन सी है? केंद्रीय हिंदी निदेशालय जो है पत्रिका निकालती है, तो पत्रिका का क्या नाम है? ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, भाषा। भाषा पत्रिका जो है केंद्रीय हिंदी निदेशालय के द्वारा प्रकाशित किया जाता है।
अगला प्रश्न है पच्चीसवां, निम्न में से कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है? कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, त्र्यंबक। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, त्र्यंबक में कोई भी उपसर्ग नहीं है। बाकी बात करें न्यून की तो इसमें नी उपसर्ग है, विधान की बात करें तो इसमें वी उपसर्ग है, और उज्ज्वल की बात करें तो इसमें उत, उत धन जल यानी उत जो है उपसर्ग लगा हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? नहीं है पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा कौन सा शब्द तद्भव नहीं है यानी तत्सम है। तो कौन सा तत्सम हो जाएगा? चंद्र। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करें चना की तो यह एक जो है तद्भव है, इसका तत्सम क्या हो जाएगा? चड़क। चकवा की बात करें तो चकवा जो है तद्भव है, इसका तत्सम क्या हो जाएगा? चक्रवात। ठीक है, और चमार की बात करें तो चमार का तत्सम क्या हो जाएगा? चर्मकार। ठीक है, सभी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, रसोई घर में कौन सा समास है? रसोई घर में कौन सा समास है? रसोई के लिए घर। ठीक, कौन सा है? तत्पुरुष। तत्पुरुष में भी बात करें कौन सा तत्पुरुष है तो संप्रदान तत्पुरुष, इस चीज को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? बताना है कौन सा शब्द पुल्लिंग है। तो ध्यान रखिएगा प्लेट, पायल, तलवार और कैमरा में कौन सा पुल्लिंग है? Camera. Option D correct answer हो जाएगा। कैमरा जो है पुल्लिंग शब्द है, बाकी सब स्त्रीलिंग है। अगला प्रश्न देखते हैं, साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, यह प्रसिद्ध कथन किसका है? साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल जी का। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमने टोटल 20 सेट तैयार किए हुए हैं, ये पहला सेट है आज का। अगला प्रश्न देखते हैं, हिंदी में वैज्ञानिक आलोचना का सूत्रपात किसने किया? हिंदी में वैज्ञानिक आलोचना का सूत्रपात किसने किया? तो इसका भी आंसर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल जी ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 31, किसी कठिन शब्द को स्पष्ट करने के लिए विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। कौन से विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है किसी कठिन शब्द को स्पष्ट करने के लिए? तो ध्यान दीजिएगा कोष्टक का। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा, विराम चिन्ह से भी प्रश्न पूछा जाता है। अगर कोई कठिन शब्द होता है तो हम ब्रैकेट लगा के उसका सरल मीनिंग लिख दिया करते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, तीव्र शब्द का विलोम कौन सा है? बात करें तीव्र का तो तीव्र का विलोम क्या हो जाएगा? मंथर। ठीक है, तीव्र मतलब तेज होता है तो मंथर मतलब धीमा। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, थका ऊँट सराय ताकता है, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? थका ऊँट सराय ताकता है का अर्थ क्या हो जाएगा? ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब कि दिन भर की मेहनत के बाद घर की याद आती है। ठीक है, सराय मतलब होता है जहां ऊँट रहता है, तो थका हुआ ऊँट अपना सराय ताकता है। उसी प्रकार दिन भर की मेहनत करने के बाद इंसान को अपने घर की याद आती है। इस प्रकार ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कौन सा शब्द अर्थ की दृष्टि से अंक से संबद्ध नहीं है? अंक से संबद्ध नहीं है बताना है, तो ध्यान रखिएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, शब्द जो है अंक से संबंधित नहीं है। ठीक है, बाकी चिन्ह, भाग्य और गोद ये तीनों अंक से संबंधित हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, के वह टूटी सी छानी हती कह कंचन के सब धाम सुहावत में कौन सा अलंकार है? ठीक है, अलंकार पूछ रहा है तो ध्यान रखिएगा उपमा अलंकार, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, उपमा अलंकार यहाँ पे है। ठीक, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हल्दी का तत्सम शब्द है, हल्दी का तत्सम बताना है, इजी क्वेश्चन है, सबको पता होगा। हल्दी का तत्सम क्या होता है? हरिद्रा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है थर्टी सेवन, राम हंसता है इस वाक्य में क्रिया का कौन सा प्रकार है? राम हंसता है में कौन सा प्रकार है? अकर्मक क्रिया। ठीक है, वह हंस रहा है, कर्म तो कोई कर नहीं रहा है। ठीक, इस प्रकार वह अकर्मक क्रिया हो गई। अगला प्रश्न देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन, मेवाती किस वर्ग की बोली है? मेवाती बताना है किस वर्ग की बोली है, तो ध्यान रखिएगा मेवाती कहाँ बोली जाती है? राजस्थान में। राजस्थानी हिंदी क्या है? बोली है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स इस प्रकार टोटल थर्टी एट प्रश्न हमने कराए। कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।